स्मिलात मारहिम, स्सारा मुर्य कुछ टोरेंट्स, हाव यू, I hope you are fine, class 4, multiplication by 10, find the product of 8 multiply by 10, जैसे का आप लोगों बता है, क्या हम टेपिक बटते है, 2 10s बाग 20, 3 10s are 30, हमेशा 10 से multiply करने के बाद, हमारे answer में, 8 0 increase हो जाता है, for example, like this, 3 10s are 30, so 8 10s are 80, 7 10s are 70, 13 10s are 130, and 18 10s are 180, इसी तरीके सारे multiplication होगी, सब में, 1 1 0 का increment होगा, then the next exercise, multiply the following by 100, 100 में किते decimals है हमार पास, 2 decimals है, जब 2 decimals होगे, नहीं पास आज़े में भी 2 decimals का increment होगा, 2700 जा, 2700, 4200 जा, 4200, 100 300 जा, 100 300, 216 100, 6900 जा, 6900, and 7400 जा, 7400, क्या होगा, simple, यहाँ पर 10 से multiply गया था, तो 1 0 का increment होगा, यहाँ पर 2 0, 100 थे, 100 से multiply गया, तो 2 0 का increment होगा, next question हाँ के पास है, 1000, 1000 में यहाँ पर हमार पास है, 30 0, 3 decimals है, तो हमार पर आचल में भी 3 decimals increase होगे, 37,000 is equal to 37,000, 87,000 is equal to 87,000, जितने भी यहाँ पर numbers बढ़ते जाएंगे, उनके answer में हम 3 दिन जी होगा, इजाफा करतेंगे, that is the multiplication, now, आपकर आपकर नेक्स्ट है, यहाँ पर word problem, there are 24 boys standing in a row, एक row है, उसमें 24 boys खड़े होएंगे, how many boys are standing in 9 rows, अगर इसी तरीके की 9 rows होगे पास, तो कितने boys उन 9 rows में खड़े होएंगे, तो हम यहाँ पर बताएंगे, 24 multiply by 9, क्यों हमें multiply गया, because 9 rows अलग-अलग करके, उसमें 24 boys अलग-अलग stand करेंगे, तो आपको बताना है, यहाँ पर कितने boys टोटल खड़े हो सकते हैं, 9 rows में, 9 rows are 36, 9 rows are 18, 18, 19, 20 and 21, it becomes 216, तो अगर आपके पास 9 rows होंगे, तो आपके पास 216 boys खड़े हो सकते हैं, 9 rows के अंदर, next आपके पास है, 1 apple tree has 539 apples, एक apple का tree है, उसके उपर आपके पास 539 apples है, how many apples would there be in 9 trees, अगर इसी तरीगे कि आपके आपके नौ trees होंगे, तो उनमें कितने apples होंगे, अब अलग-अलग हम count करके add नहीं करेंगे, simple is that हम यहाँ बे 539 को multiply कर देंगे 9 के साथ, 9 9s are 81, 9 3s are 27, 27 plus 8 we get 35, 9 5s are 45, 45 plus 3 48, तो अगर आपके पास 9 trees होंगे, और एक tree में 539 apples होंगे, तो टोटल हमारे पास हो जाएंगे, there are 4,851 apples in 9 trees, okay student, hope you understand, I love this,